Hello friends, welcome to my channel Apni Rasoi. आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही झटपट से बनने वाली breakfast recipe जो कि आप 10 मिनट में बना सकते हैं।
तो आज मैं बनाने वाली हूँ moong ka paratha, hare moong ka paratha है, काफ़ी टेस्टी होता है, हेल्दी भी होता है। तो मैंने मूंग को रात में भिगो के रख दिया था, ये अच्छे से सुबह में फूल गया तो इसे एक दो बार धो लेंगे, उसके बाद मिक्सी जार में डाल के इसे पीसेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा हमने अदरक लिया है और साथ ही दो तीखी वाली हरी मिर्च ली है। थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे, थोड़ा सा मोटा पेस्ट भी रहेगा तो चलेगा। तो यहाँ पे एक कटोरी हमने गेहूं का आटा लिया है, इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, आधी छोटी चम्मच हम इसमें डालेंगे जीरा, साथ ही बारीक कटी हुई धनिया पत्ती और प्याज डालेंगे। तो मीडियम साइज का हमने प्याज लिया, आप चाहें तो इसमें गाजर ग्रेट करके डाल सकते हैं, गोभी को ग्रेट करके डाल सकते हैं। एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल देंगे या फिर घी डाल देंगे, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और जब ये आटा अच्छे से मिक्स हो जाएगा उसके बाद जो हमने मूंग पीसा है उसी से आटा को गूंद लेंगे। तो हमने यहाँ पे मूंग थोड़ा सा ज़्यादा पीसा है, मुझे किसी और रेसिपी में चाहिए थी, पर आपको मैं यहाँ पे बता दे रही हूँ कि जितना आटा आपको गूंदना है उसका आधा आप मूंग लीजिए तो अच्छे से ये मतलब गूंद जाएगा, मूंग जो है वो बचेगा नहीं, बराबर से आटा गूंद जाएगा। तो लेकिन अगर फिर भी थोड़ा बहुत बच जाता है तो आप इसमें थोड़ा बेसन प्याज वगैरह डाल के पकौड़े बना सकते हैं या फिर इस इसका चीला बना सकते हैं। थोड़ा सा सूजी मिक्स कर दीजिए, आटा मिक्स करके आप चीला बना सकते हैं। मैंने अपने चैनल पे हरे मूंग से बहुत सारी रेसिपी आपके साथ शेयर की है, चीला की, पराठे की, तो आप ज़रूर देखिएगा, काफ़ी हेल्दी होते हैं, टेस्टी भी होते हैं और फटाफट से इस तरह की रेसिपी जो है बन जाते हैं। सुबह ब्रेकफास्ट में दस मिनट में आप इस तरह से पराठे या चीला बना लेंगे। तो मैंने अपने चैनल पे पहले भी sprout paratha शेयर किया आपके साथ, आप लोगों ने उसे काफ़ी पसंद किया है, तो इसे भी देखिएगा और ट्राई करिएगा, आपको पसंद आएगी ये रेसिपी, पराठे की रेसिपी। और ये पराठे अपने आप में इतने टेस्टी होते हैं कि इनके साथ खाने के लिए आपको सब्जी की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप इन्हें दही चटनी अचार के साथ खा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने तवे में पराठा डाल दिया है, इसे एक बार पलटेंगे और उसके बाद इस पे घी या रिफाइंड लगा के फिर इसे उलट पलट के अच्छे से सेक लेंगे। तो ये देखिए इसी तरीके से हम बाकी के पराठों को बना लेंगे और आप इन्हें ब्रेकफास्ट में खा सकते हैं, लंच बॉक्स में भी लेके जा सकते हैं। ठंडे होने के बाद भी ये पराठे काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो इस, इसी तरीके से बाकी के पराठे बना लेंगे और मैं यहाँ पे इसे दही के साथ सर्व कर रही हूँ। तो दही, चटनी, अचार किसी के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आपसे फिर मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में। Bye bye.